श्री शिवाय नमस्ते दोस्तों, आज की वीडियो में जानेंगे कि बच्चा पढ़ता नहीं है या जिद्दी हो गया है, उल्टे जवाब देता है, परेशान करता है या कोई बोलता ही नहीं है, बिल्कुल भी बच्चा बड़ा हो गया है इतना, माँ बापों से अलग रहना पसंद करता है या कोई भी परेशानी है बच्चे से संबंधित, सभी इसी वीडियो में आपको हल मिलेगा। किस वजह से होता है ये और क्यों होता है, सारी चीज़ें बताऊंगी। वीडियो उपयोगी लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आगे आप भूल जाते हैं कमेंट में जय माँ लक्ष्मी सदाभाव से ज़रूर लिखिएगा। दोस्तों क्या होता है, जब बच्चा पढ़ता नहीं है या कोई भी बच्चे से संबंधित कोई भी परेशानियां होती हैं, वो सबसे ज़्यादा माँ को परेशान करती हैं। माँ ऐसी चीज़ होती है, उसका हृदय अपने बच्चे के लिए हमेशा रहता है कि हमारा बच्चा आ, कोई भी परेशानी होती है, रात भी रात में आँख खुल जाती है माँ की कि हमारा बच्चा पढ़ता नहीं है या हमारा बच्चा कमज़ोर हो रहा है या हमारे बच्चे की ये परेशानी हो रही है, ये परेशानी हो रही है, तो किस तरह से इस परेशानी को हल करा जाए, बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाती है। तो आपको इस वीडियो के माध्यम से बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होने वाला है, लाभ होने वाला है। आपकी सारी जितनी भी माइंड डिप्रेशन में है वो सारा इस वीडियो से हल होगा। दोस्तों क्या होता है, ये कुछ चीज़ें तो हमारे घर से हमारे घर से ही पैदा होती हैं कि हमारे घर में लड़ाई झगड़े हो रहे हैं या हमारे घर में बहुत ज़्यादा हिंसक प्रवृत्ति है, तो वो बच्चे के अंदर भी पड़ती है। तो पहले अपने घर में इस तरह से वातावरण बना के रखिए कि बच्चे पर इसका असर ना पड़े। इससे बहुत सारी बीमारियां तक लग जाती हैं, बच्चे को हकलाने लगता है या पढ़ने में उसका मन डिस्ट्रैक्ट हो जाता है या वो हिंसक प्रवृत्ति का हो जाता है, या घर में कोई जैसे कि बहुत से पेरेंट्स होते हैं शराब वगैरह पीते हैं बच्चे के आगे, जैसे फादर होते हैं या गुटखा वगैरह खाते हैं, कुछ भी चीज़ें खाते हैं, तो बच्चे की प्रवृत्ति मतलब उसकी, मेरा कहने का मतलब है प्रवृत्ति बच्चे की अपने घर से ही ऐसी हो जाती है। तो घर का माहौल थोड़ा सा आपको इन चीज़ों से बच्चे को बचा, वो क्या होता है, बच्चा जो होता है मिट्टी का घड़ा होता है, उसको सींचने का जो काम होता है फैमिली का होता है। जैसे आप सींचेंगे वैसा ही आपको फल मिलेगा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब आ जाते हैं उपाय पे कि क्या हमें उपाय करना चाहिए कि इन चीज़ों से बच्चा हमारा बचा रहे। जो दोस्तों ये बच्चे की भी गलती नहीं होती है, मैं तो कहती हूँ कि पेरेंट्स की भी गलती नहीं है, कहीं ना कहीं पेरेंट्स गलती कर जाते हैं, लेकिन जो कभी-कभी क्या होता है, हमारे जो दोष होते हैं वो हमारे बच्चे पर भी लगते हैं। हमारे घर में पितृदोष है या हमारे घर में कुछ भी शनि दोष चल रहा है, शनि की साढ़े साती चल रही है या कोई भी दोष चल रहे हैं, मंगल दोष चल रहा है, शनि दोष, ये ज़्यादातर ये जो पितृदोष, शनि दोष, मंगल दोष जो होते हैं, ये इनकी वजह से हमारे जो घर में है गृह कलेश होता रहता है। हर एक चीज़ पे, पढ़ाई को लेके बच्चे का मन नहीं लग रहा है, बहुत मेहनत कर रहे हैं बच्चे के लिए फिर भी नहीं पढ़ पा रहा है, बहुत ही ज़्यादा परेशान है। तो मैं आज उसी के लिए उपाय लेके आई हूँ। दोस्तों क्या करना है आपको, बिना टाइम वेस्ट करते हुए सबसे पहले मैं यही कहूँगी, उपाय भी बताऊँगी। सबसे पहले मैं यही कहूँगी कि बच्चे को मारना तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए, इससे बच्चा और हिंसक होता चला जाएगा, आगे जाके आपकी ही बेइज्जती करता रहेगा। तो बच्चों को बिना उसके पेरेंटिंग के तरीके से, अपने फ्रेंड्स के तरीके से उसे संभालिए, जो बच्चा आपको हर चीज़ें बताने लगे कि हम मेरे को ये परेशानी है, ये परेशानी है, नहीं तो आगे आपको ही बहुत ज़्यादा इससे नुकसान होने वाला है। ठीक है, रूटीन बनाइए उसका किसी भी तरीके से कि इतने बजे पढ़ना है, इतने बजे ये करना है। हर चीज़ों की ज़्यादा बच्चों को सामान इतना महंगा महंगा मत दिलाइए कि बच्चा ज़िद्दी हो जाए, उसका वो हो जाए, उसकी हैबिट में आ जाए, आगे जाके उसकी परेशानी हो इन चीज़ों से। तो इन चीज़ों की भी हैबिट नहीं डालनी है। जोड़ने की आदत डालिए, गुल्लक बनाइए उसकी छोटी सी। तो इस तरह से अगर छोटे बच्चे हैं तो इस तरह से आप पेरेंटिंग कर सकती हैं। अब मैं बात कर लेती हूँ उपाय की ही आपको क्या उपाय करना है कि बिल्कुल मत सोचिए कि हमारे बच्चे में क्या है परेशानी, हकलाता है या तुतलाता है या पढ़ाई में मन नहीं है या बच्चा बोलता नहीं है या आपसे बदतमीज़ी से बोलता है, आपकी नहीं सुनता है, किसी गलत संगति में चला गया है। बस अब मैं इतना ही कहूँगी, जितनी भी परेशानी है सब माँ को उठानी पड़ती है। अब माँ या बाप जो भी हैं, आपको क्या करना है, सबसे पहले जो शनि दोष होता है या पितृदोष होता है, हमारा जो पीपल का पेड़ होता है ना दोस्तों, बहुत चमत्कारी पेड़ होता है। मैं आज इस वीडियो में आपको बता रही हूँ, जो पीपल का पेड़ होता है बहुत चमत्कारी पेड़ होता है। विशेष अगर आप पूजा कर लेते हैं ना पीपल के पेड़ की, शनिदेव की कर लें या पीपल के पेड़, सबसे ज़्यादा पीपल के पेड़ की मैं बताने वाली हूँ। धन संबंधी जितनी भी परेशानी है, आपकी पुत्र संबंधी है, आपके पितृदोष है, किसी भी चीज़ का दोष है, आप बस पीपल के पेड़ की ग्यारह बार ग्यारह दिन का आप बोल लीजिए, ग्यारह दिन आपको क्या करनी है, पीपल के पेड़ पे सुबह आपको जल चढ़ाना है, लेकिन लगातार करनी है, संकल्प लेना है बाकायदा। आपको संकल्प कैसे लेना है, अपने घर के मंदिर में बैठकर ले सकते हैं संकल्प, या आप पीपल के पेड़ के पास ही बैठकर आप जैसे कि ग्यारह शनिवार के लिए कह दीजिए, ग्यारह शनिवार के संकल्प ले रही हूँ, अगर मेरा बच्चा सही हो जाएगा मैं ग्यारह शनिवार लगातार ये संकल्प लेकर ये कार्य करूँगी, पूजा आपकी विशेष पूजा करूँगी। इस तरह से उसमें आपको विशेष पूजा में क्या करना है बता देती हूँ मैं। आपको दिया बनाना है, सरसों के तेल की बाती का दिया होना चाहिए, लंबी बाती होनी चाहिए, और पीपल के जो भी पेड़ हो घर, मतलब ऐसा पेड़ नहीं चुनना है जो छोटा पेड़ हो, ऐसा नहीं चुनना है जिसकी छत्र छाया के नीचे आप बैठे हो, पूज्य पेड़ होना चाहिए। मंदिर में लगा हुआ हो तो बहुत ही अच्छा पेड़ है, मान लीजिए मंदिर में अगर आप चुन सके तो मंदिर में ही चुने उस चीज़ को। मंदिर में जाएं आप पीपल के पेड़ पे, सबसे पहले सुबह को आपको क्या करना है, दूध का लोटा लेना है।
स्टील का होना चाहिए या फिर आप कांच उसका ले सकते हैं, लोहे का लोटा, उसमें आपको जल डालना है। तांबे वाम्बे का नहीं लेना बिल्कुल भी, आपको जैसे मैंने बताया स्टील का लेना है, ठीक है। स्टील के लोटे में दूध डाल लीजिए, थोड़ा सा गंगा जल डाल लीजिए। सुबह को आपको पीपल के पेड़ पर चढ़ा के आना, बच्चे के नाम से चढ़ाना है। बच्चे के नाम से पहले पहले दिन ही संकल्प लेना कि संकल्प लेना है कि मैं ग्यारह शनिवार लगातार ये कार्य करूँगी। आप ना कर सके हो तो आपके हस्बैंड इस चीज़ को करें, सूतक पातक या सुबह आप जल का लोटा, बस कुछ नहीं करना सुबह के समय, बस आपको गंगा जल, दूध, उसमें कच्चा दूध और थोड़े से काले तिल और चीनी, बस इतना लेकर आपको कच्चा दूध चढ़ा देना है पीपल में अपने बच्चे का नाम लेकर। शाम को आपको दिया जलाना है। ये जो दिन विशेष दिन में करना है, शनिवार के दिन ही करना है। जैसे जैसे आपके जो दोष हैं वो ख़त्म होते चले जाएंगे, आप देखेंगे ना बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। मतलब हमारे जो पितृ जो हों, जो होते हैं वो पीपल पर निवास करते हैं, माँ लक्ष्मी पीपल पर निवास करती हैं, सारे जो देवी देवता होते हैं ना सुबह से शाम तक सभी पीपल पर ही आते हैं। पीपल पर ही सभी का निवास थोड़े थोड़े समय के लिए होता है। जैसे दोपहर में बारह बजे के बाद जो होता है वो हमारे पितृगण जो होते हैं वो आते हैं। तो इस तरह से जो आपकी मनोकामना होएगी वो बहुत ही जल्दी पूरी होगी। आप करके देखिएगा। जो शनि दोष होता है, शनि की साढ़े साती है, पितृदोष है, ये कोई सा भी दोष जो लगा हुआ होता है बहुत ही जल्दी आपका ख़त्म होगा। करके देखिएगा, आजमाया हुआ अपनाया है इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। और उसको दिए के अंदर जैसे मैंने बताया बस बाती ही लेके जानी है, सरसों का तेल उसके अंदर होना चाहिए, बस इतना ही करना है आपको। वो दिया जलाकर आना है। ग्यारह दिन का संकल्प लेकर करिए, आपकी सभी मनोकामनाएं जो हैं वो पूरी होंगी। आपको ये नहीं होगा कि बच्चा किस वजह से हो रहा है, अब पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, थोड़ा सा ध्यान रखें कि माहौल अच्छा सा बना कर रखें। एक ग्लोब आता है या ग्लोब का चित्र भी आप लगा सकते हैं, थोड़ा सा उस पर मेडिटेशन करे बच्चा। जैसे मैंने बताया था पिछली वीडियो में कि जल चढ़वाना, सूरज को जल चढ़वाइए, तो मेरे जो सब्सक्राइबर थे उनके बच्चे को बहुत ज़्यादा इसका लाभ हुआ, उन्होंने कमेंट्स में भी बताया, तो बहुत अच्छा लगा। कमेंट में ज़रूर बता दीजिएगा कि किस किस बच्चे को लाभ हो रहा है, क्योंकि मुझे पता लगता रहेगा तो मुझे भी खुशी होती है। बस इतना ही दोस्तों, वीडियो को और लंबा नहीं करूँगी। वीडियो पे लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। कोई भी आपकी जानकारी हो तो ज़रूर पूछिएगा मुझसे, हमेशा मैं आपके लिए हाजिर हूँ। बस इतना ही, राधे राधे।